The computer technical Hindi YouTube channel में आपका स्वागत है। आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए वीडियो को स्किप ना करें, लास्ट तक ज़रूर देखें। आज का टॉपिक है माउस। माउस को हम कैसे यूज करते हैं, इनके की को यूज कैसे करते हैं, वो हम आपको समझाएंगे। तो वीडियो देखने से पहले अगर आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे हमारी अगली आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए देखते हैं माउस। माउस में राइट बटन, लेफ्ट बटन और स्क्रॉल बटन, ये तीन बहुत इंपॉर्टेंट की होती है। राइट बटन का यूज हम कैसे करते हैं और लेफ्ट बटन का यूज हम कैसे करते हैं, स्क्रॉल बटन का हम यूज कैसे करते हैं। तो चलिए हम अब डेस्कटॉप पर चलते हैं, स्क्रीन में आपको दिखाएंगे कि कौन सी की का यूज कैसे करते हैं। दोस्तों, तो हम अपनी डेस्कटॉप की स्क्रीन पर आ गए हैं। आपको मैंने जैसे बताया था कि माउस के अंदर तीन की इंपॉर्टेंट होती हैं, एक लेफ्ट की, राइट की और स्क्रॉल वाले। अब इनका यूज कैसे करते हैं हम आपको सिखाएंगे। कि किसी या फाइल या फोल्डर के ऊपर, जैसे कि न्यू माइक्रोसॉफ्ट है, इसे मैं ओपन करना चाहता हूं, तो इसके लिए मुझे इसके ऊपर डबल क्लिक करना पड़ेगा, यानी लेफ्ट की को डबल क्लिक करेंगे तो ये फाइल ओपन हो जाएगी। देखा आपने, ये फाइल ओपन हो गई है। अब चलते हैं इसकी प्रॉपर्टी देखने के लिए। प्रॉपर्टी देखने के लिए किसी फाइल या फोल्डर के ऑपरेटिंग टू पे मैं गया, इसके ऊपर जाके मैंने लेफ्ट क्लिक को ओपन किया, सॉरी राइट क्लिक को, राइट क्लिक को मैंने क्लिक किया, एक मेनू ओपन हो गया। राइट क्लिक को ओपन किया, एक मेनू ओपन हो गया जिसमें ओपन, डिलीट और print, power ISO, send, cut, copy, shortcut key, delete, rename, property. ये ओपन है या किसी भी एडिट करने के लिए अपन राइट की का कर, उपयोग करते हैं। लेफ्ट की का यूज हम किसी फाइल या फोल्डर को एक जगह से दूसरी जगह रखने के लिए भी करते हैं, या किसी भी फाइल को सिलेक्ट करने के लिए, ओके करने के लिए भी करते हैं। जैसे कि न्यू फोल्डर को, सॉरी न्यू माइक्रोसॉफ्ट को मैंने सिलेक्ट किया, एक बार मैंने लेफ्ट क्लिक को उस पर क्लिक किया, फाइल सिलेक्ट हो गई। अगर इस फाइल को मैं यहाँ से यहाँ रखना चाहता हूँ तो उसके लिए मुझे उस फाइल के ऊपर जाके लेफ्ट क्लिक को प्रेस करके उसको दबा के लेके आना पड़ेगा यहाँ तक, और यहाँ पर मैं उसको छोड़ दूँगा तो ये फाइल यहाँ से यहाँ आ जाएगी। इसके लिए भी अपन यूज करते हैं। लेफ्ट की का यूज ओके करने और सिलेक्ट करने के लिए भी करते हैं। जैसे इस फाइल के अंदर मैं इस फाइल को मैं ओपन करता हूँ, जैसे मैं the computer technical Hindi YouTube channel को सिलेक्ट करना चाहता हूँ, इसके लिए मुझे यहाँ से कर्सर को रखे कर्सर को रखे लेफ्ट की प्रेस करना पड़ेगी, और लेफ्ट की प्रेस करने के साथ इसको माउस के आगे लेके जाऊंगा कर्सर को, वहाँ वहाँ वर्ड अपना सिलेक्ट होता जाएगा।
अगर इसे कॉपी या पेस्ट करना है उसके लिए हम राइट क्लिक का यूज करते हैं। उसके लिए राइट क्लिक का यूज करेंगे, जैसे कट, कॉपी, पेस्ट अपन किसी का भी यूज कर सकते हैं। माइक्रोमैच सॉरी बंद या चालू करने के लिए भी माउस का यूज करते हैं। इसके लिए अपन को लेफ्ट की का यूज करना पड़ता है। जैसे कि क्लोज करना है, मैं लेफ्ट की को प्रेस करूँगा, ये फाइल बंद हो जाएगी। चलिए तो हम देखते हैं स्क्रॉल बार का यूज कैसे करते हैं। जैसे कि मैं माय कंप्यूटर पे गया, अब मैंने इसको लेफ़्ट क्लिक करके दो बार ओपन किया, ऐप में गया, दो बार क्लिक किया मैंने, ओपन हो गई। एम पी थ्री सॉन्ग और एम पी थ्री सॉन्ग, कुछ सॉन्ग्स, फिल्म सॉन्ग। जैसे कि देख रहे हैं आप, सॉन्ग्स नीचे भी हैं, लेकिन इनको ऊपर लाने के लिए हम स्क्रॉल बार का यूज कर सकते हैं। जैसे ही स्क्रॉल बार को ऊपर की साइड घुमाएंगे, सॉन्ग ऑटोमेटिकली ऊपर आते जाएंगे। अब वापस हम इनको नीचे घुमाएंगे स्क्रॉल बार को, तो सॉन्ग ऑटोमेटिकली नीचे जाते जाएंगे। या फिर हम लेफ़्ट क्लिक करके यहाँ पे हम लेफ़्ट की को होल्ड करके नीचे या ऊपर लेके जाएंगे तो सॉन्ग नीचे ऊपर होते जाएंगे। फाइल को बंद या चालू करने के लिए भी हम लेफ़्ट क्लिक का यूज करते हैं। जैसे कि मैं इसे मिनिमाइज करना चाहता हूँ, मिनिमाइज जैसे ही मैं लेफ़्ट क्लिक को ओके करूँगा, ये ऑटोमेटिकली फ़ाइल मिनिमाइज हो जाएगी। इसे ओपन करना चाहता हूँ, जैसे कि ये फाइल है, इसके ऊपर गया, इस पर क्लिक करूँगा, ये फाइल ओपन हो जाएगी। बंद करने के लिए भी हम लेफ़्ट की का यूज करते हैं। तो माउस की सहायता से कंप्यूटर चलाना बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाता है। इसे एक बहुत ही अच्छा इनपुट डिवाइस है।
तो भाई लोगों, आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सेट करें, जिससे हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आए। चलिए तो मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।